चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करें चुनाव की। देखिए, प्रचार के मैदान में घमासान तेज है, Bjp के दिग्गज मैदान में है तो सामने अखिलेश जयंत की जोड़ी जवाब दे रही है। जवाब देने की जल्दबाजी ऐसी है कि दोनों खेमा पहले चरण के चुनाव के बाद ही खुद की जीत का निष्कर्ष निकालने लगा है।
हमारे एक हाथ में विकास की छड़ी है, दूसरे हाथ में माफिया और अपराधियों के लिए बुलडोजर का लीवर है, और दोनों जब एक साथ चलते हैं तो विकास होता है और समाज को नुकसान बनाने वाले तत्व अपने आप ही उसके नीचे पिसते हुए चले जाते हैं।
दूसरे चरण के चुनाव के लिए प्रचार की जंग में आखिरी जोर आजमाइश हो रही है। दूसरे चरण के घमासान में अखिलेश यादव पर Bjp के दिग्गजों की फौज टूट पड़ी है। प्रधानमंत्री, गृहमंत्री, मुख्यमंत्री, पार्टी अध्यक्ष के बाद अब उमा भारती भी मैदान में उतर गई हैं। अखिलेश अक्सर योगी राज में कानून व्यवस्था पर सवाल उठा रहे हैं, तो अमित शाह ने आंकड़ों के साथ अखिलेश राज का सच सामने रखने की कोशिश की।
डकैती के अंदर पांच साल में बहत्तर प्रतिशत की कमी आई, लूट में बासठ प्रतिशत की कमी आई, हत्या में इकतीस प्रतिशत की कमी आई, अपहरण में उनतीस प्रतिशत की कमी आई है। माताओं, बहनों, भाइयों, इतनी सारी बहनें माताएं यहां बैठी है, बलात्कार में पचास प्रतिशत की कमी लाने का काम योगी आदित्यनाथ की भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने।
अमित शाह ने कानून व्यवस्था के मुद्दे पर शाहजहांपुर से अखिलेश यादव को जवाब दिया, तो अखिलेश ने लखीमपुर घटना का सच सामने रखकर फिर तीखा सवाल किया।
जिसके ऊपर जीप चढ़ा करके किसानों को कुचलने का आरोप है, वो तो जेल से बाहर आ गए, और जिन्होंने यूनिवर्सिटी बनाई है उन्हें जेल के अंदर रखा है। भारतीय जनता पार्टी किसी भी तरीके से पढ़ाई लिखाई नहीं चाहती है, क्योंकि पढ़े लिखे लोग हो जाएंगे तो उनके झांसे में नहीं आएंगे।
किसानों के मुद्दे पर दो हज़ार बाईस की जंग में अखिलेश के जोड़ीदार बने जयंत चौधरी भी Bjp पर हमला बोल रहे हैं।
जिस तरह से पहले चरण में एक सुपड़ा साफ हुआ किसान विरोधियों का, उसी को और गति देंगे। नहीं, अब आ रहे हैं, उनको देखना चाहिए। सड़क मार्ग से आएंगे तो और भी चीज़ देखेंगे कि कितनी कमियां हैं, कितने गड्ढे सड़क सड़कों पे हैं। किसानों से मिलें, किसानों को सफाई दें कि चौधरी चरण सिंह जी के नाम से जो उन्होंने योजना की बात की थी, ऐलान किया था, क्यों नहीं बनाई गई।
अब जरा अखिलेश चुनावी जीत के दावे को देखिए।
दस फरवरी को जो मतदान हुआ है लोग अब इंतज़ार नहीं कर रहे हैं दस मार्च का। पहले चरण की जनता ने दस फरवरी को ही अपना परिणाम सुना दिया है और हर चरण में इसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी को जनता हटाने का काम करेगी।
यूपी में माहौल गर्म है। अखिलेश पर हमले के लिए Bjp के पास दिग्गज नेताओं की भरमार है। अब पार्टी ने एक और फायर ब्रांड नेता को इस काम पर लगा दिया है।
कि मेरा आतंक इतना है कि बच्चा जब रात में रोता है तो माँ कहती है बेटा सो जा, नहीं तो गब्बर आ जाएगा। तो मुझे लगा कि पूरे उत्तर प्रदेश का वोटर कह रहा है कि हे भैया जल्दी चलो और भाजपा को वोट डालो, कहीं Samajwadi Party की सरकार ना आ जाए।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।